When you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
आज हम बात करने वाले हैं market structure की। market structure एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। हम नॉर्मली बात करते हैं एलियट वेव की, डिमांड एंड सप्लाई की, तो ये कुछ एडवांस टॉपिक्स होते हैं। लेकिन अगर आपको market structure की इंफॉर्मेशन नहीं है तो आपको इन्वेस्टमेंट ही नहीं करनी चाहिए। रीजन है कि अगर आपको market structure की इंफॉर्मेशन नहीं होगी तो आपको ये नहीं पता होगा कि कौन से स्टॉक में हमें इन्वेस्ट करना चाहिए, और हमें अगर किसी स्टॉक में आप फंसोगे नहीं कभी अगर आपको market structure की इंफॉर्मेशन है। काफी लोग मैसेज करते हैं कि मैं इस स्टॉक में फंसा हुआ हूँ और मैं एवरेज कब करूँ, और मैं मतलब इस टाइप के क्वेश्चन मेरे काफी पूछे जाते हैं। वो रीजन क्या होता है कि लोगों को ये नहीं पता होगा किस स्टॉक में हमें इन्वेस्ट करना है, और अगर कोई स्टॉक डाउन ट्रेंड में है तो उस स्टॉक में हमें इन्वेस्ट नहीं करना। तो इस वीडियो के बाद आपको ऐसी पूरी इंफॉर्मेशन पता हो लग जाएगी कि आपको किस स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहिए, और अगर किसी में आप फंसे हुए हो उसमें आपको एवरेजिंग कैसे करनी है और कब करनी है, ये सारी बातें डिस्कस होगी। तो शुरू से स्टार्ट करते हैं। तो इससे पहले हम कुछ रूल्स बना लेते हैं। जैसे पहले हम अगर सिंपल भाषा में बात करें, market structure होता है कि अगर uptrend प्राइस से हम कंपेयर करें तो market structure में uptrend और डाउन ट्रेंड होता है। प्राइस अगर higher high higher low structure में ऊपर जाए तो इसे एक uptrend कहते हैं, और अगर price lower low lower high structure में जाए तो इसे डाउन ट्रेंड कहते हैं। अगर ये इतना इजी चीज है, जैसे वेल डिफाइंड आपको एंड्स मिल रहे हैं, लेकिन ये थ्योरेटिकल डेफिनेशन है। इन रियलिटी आपको इतना इजी डायग्राम नहीं मिलता। अगर मैं नीचे एक डायग्राम जैसे बनी हुई है तो ये इस टाइप का आपको डायग्राम मिलेगा, और इसमें एक्चुअली स्विंग्स निकालना बहुत मुश्किल होता है बिगिनर्स के लिए, और आपको कब हमेशा डाउटफुल होगा कि ये uptrend है क्या पुल बैक है। अगर आप भी ऐसे डाउट में है कि अगर करंट स्ट्रक्चर पुल बैक है या मेन ट्रेंड है, अगर ये अप मूव आ रही है या ये डाउन मूव आ रही है तो इसमें से मेन ट्रेंड कौन सा है, तो पूरा वीडियो को जारी दे, देखना जारू जारी रखिए। तो आइए बात करते हैं इसमें अब रूल्स की। तो रूल्स क्या है, अगर समझ लीजिए जैसे ये नाइका का स्टॉक है, प्राइस अराउंड चार सौ के ऊपर से आज सौ के नीचे मिल रहा है, और काफी लोग मैं जानता हूं जो इसमें अभी भी इन्वेस्टेड है क्योंकि वो होप कर रहे हैं कि प्राइस ऊपर जाएगा। तो मैं यही कहता हूं जब ऊपर जाएगा तब हम उसको पकड़ेंगे। यहाँ पे मैं आज आपको इस वीडियो के रूप में दिखाऊंगा कि एक भी बाई इसमें अभी तक नहीं आया था जब ये ऊपर से गिरा था। और जो हमारे चैनल से पहले से जुड़े हैं, मैंने इसे सेल भी दिया था और इसके वेव्स काउंट भी दिखाए थे एक वेबिनार में, तो वो बाद में बात करेंगे। आज मेन टॉपिक रखते हैं कि अगर आप अभी चा, चार्ट यहाँ से चालू होता है तो हम कैसे डिटरमाइन करें कि हमें इन्वेस्ट करना है नहीं करना। जब भी कोई स्टॉक स्टार्ट में I P O से आता है या जिसका चार्ट नहीं बना, तो हमें उसके स्विंग बनने का इंतजार करना चाहिए। जैसे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक हाई है और ये एक लो है। जैसे ही ये लो ब्रेक होता है तो आप इस पॉइंट पे ये जान जाते हैं कि ये एक डाउन ट्रेंड आ चुका है, क्योंकि स्विंग ब्रेक हो चुका है। इसके बाद आप क्या करना है, ये फर्स्ट स्टेप था। अब आपको इस स्विंग लो बनने का वेट करना है। तो यहाँ पे आप स्विंग लो बन चुका है, तो आपको ये जो नीचे की लाइन है ये स्विंग लो पे ले जानी है और स्विंग हाई आपका यहाँ से अपडेट होके अब यहाँ आ जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको वेट करना है आइदर इस हाई का ब्रेक होने का या इसके लो का ब्रेक होने का। इस केस में हम देखते हैं कि प्राइस काफी देर तक यहाँ मतलब रेंज में था और इस रेंज का ब्रेकआउट जब आया तो यहाँ पे आया और यहाँ पे प्राइस फिर से स्विंग लो ब्रेक किया। इसका मतलब क्या हुआ, ट्रेंड कंटिन्यू कर रहा है, जो डाउन ट्रेंड था वो अब कंटिन्यू कर रहा है। और इसके बाद आपको क्या करना है, फिर से जो हमने लास्ट टाइम किया था, स्विंग लो का वेट करना है और स्विंग लो यहाँ पे आ गया और आपका ये जो स्विंग हाई था यहाँ पर वो अब यहाँ से यहाँ पे आ जाएगा, क्योंकि ये हाईएस्ट जो इस रेंज में ये हाईएस्ट पॉइंट था जहां प्राइस गई थी और ये लोवेस्ट है। तो यहाँ पे आप फिर से अपडेट कर लिया, ये स्विंग हाई हो गया, ये स्विंग लो हो गया। अब आपको ये फिर से वेट करना है, प्राइस ब्रेक करेगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं फिर से प्राइस ब्रेक हुई और आपने ये फिर से अपडेट कर लिया, ये आपका नया स्विंग हाई बन गया और ये आपका नया स्विंग लो बन गया। तो आप देख सकते हैं ये फिर से ब्रेक हो गया। तो आपका ये कंटिन्यूली आप अपडेट करते कर सकते हैं। तो हम देख सकते हैं कि आज तक जितना भी प्राइस एक्शन इस चार्ट में हुआ है, ये डेली चार्ट है, ये कितना भी मतलब प्राइस एक्शन इसका हुआ है, एक बार भी इसने बाई सिग्नल नहीं दी। मतलब ट्रेंड फॉलोइंग अगर आप करेंगे, सिंपल ट्रेंड फॉलोइंग, एक बार भी इसमें बाई सिग्नल नहीं आई है। तो अगर इतना ही सिंपल था तो हम मतलब फंसते कहां पर है लोग इसमें? फंसते यहाँ पर है जो इस जो ये ट्रेंड के अगेंस्ट जाने वाले पुल बैक्स होते हैं। ये पुल बैक्स क्यों कहते हैं इसे? क्योंकि ट्रेंड अगर डाउन है, जो अपोजिंग डायरेक्शन में जाएगा वो पुल बैक होता है, और इस पुल बैक में ही लोग फंसते हैं क्योंकि लोगों को हायर टाइम फ्रेम में क्या चल रहा है ये पता नहीं होता। जैसे नॉर्मली लोग fifteen minute, ten, fifty hour, one hourly ही फोकस करते हैं और डेली वीकली चार्ट को कभी देखते भी नहीं।
और हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं एक वो स्टेट, जैसे ये मैं एक बार पूरा रिमूव कर देता हूँ। जैसे आपको इस पार्ट में हम फोकस करते हैं तो हमें क्लियरली हमने आज देख लिया कि ये इस टाइम पे भी प्राइस एक स्विंग मतलब डाउन ट्रेंड में ही थी, तो कोई बाईस का सवाल नहीं था। लेकिन आप फिर भी देख सकते हैं इस पॉइंट से इस पॉइंट तक एक प्राइस अप मूव गई है, तो लोग फंसेंगे क्यों अगर स्टॉक डाउन ट्रेंड में ही है। इसका आंसर हम वन आवर में देंगे। अगर आप वन आवर में जाओगे तो हमें ये एक्सरसाइज फिर से यहाँ करनी है। Let me highlight a bit. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये यहाँ से यहाँ तक जाने के लिए प्राइस वन आवर में एक uptrend में आई थी, और वो ऐसा क्यों हुआ, देखिए ये लास्ट स्विंग लो था और ये स्विंग ये स्विंग हाई था और ये स्विंग लो था। आर ये आरली का चार्ट है और आप देख सकते हैं प्राइस अप इसको स्विंग को ब्रेक किया है प्राइस ने। तो यही यही मतलब आप एक टाइम वन आवर को देख के हुए यहीं पर लोग गलती करते हैं कि वो समझते हैं कि now price ने uptrend आ चुका है क्योंकि यहाँ पे ये ब्रेक कर चुका है स्विंग, और यहीं पे गलती होती है कि क्योंकि मेजर ट्रेंड डाउन है और ये पार्ट हमने आइडेंटिफाई किया है पुल बैक। इसका इसका क्या मतलब है, डेली चार्ट का ये पुल बैक है, तो आरली में अगर आपको uptrend मिलता भी है तो वो एक टेम्पररी पुल बैक है और उसके बाद मेन ट्रेंड रिज्यूम होगा। तो हमें ट्रेंड is my friend कहते हैं, तो हमें मेन ट्रेंड के साथ ही अलाइन होकर ट्रेड करना है, which means that हमें वेट करना है कि ये आरली में भी डाउन ट्रेंड कब आएगा। और अगर हम इसको वही एक्सरसाइज फिर से करें, जैसे ये स्विंग हाई है और ये स्विंग लो, तो जैसे ही ये पॉइंट ब्रेक होता है इस साइड, तो आप देख सकते हैं इसमें ट्रेंड अलाइन हो जाता है, आरली में भी डाउन ट्रेंड हो जाएगा और डेली में भी डाउन ट्रेंड हो जाएगा। तो यहां से आपको एक अच्छा फॉल मिला इस स्टॉक में। अब एक और पॉइंट जो यहाँ पे क्लियर करता हूं मैं, अब आप देख सकते हैं आपको पुल बैक की भी इंफॉर्मेशन हो गई कि पुल बैक क्या होता है। और आप अब अब अगर ये आरली का चार्ट है, यहाँ पे मेन ट्रेंड डाउन हो गया आरली के हिसाब से, और आरली पे भी यहाँ से यहाँ तक एक अप मूव आई है जो कि आरली का पुल बैक है। लेकिन अगर आप, आप इसको पंद्रह मिनट में देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा कि ये स्विंग ब्रेक करके अप गया है। और जो इंट्राडे करते हैं या जो सिर्फ मतलब पंद्रह मिनट चार्ट का देख के इन्वेस्ट करते हैं या वो करते हैं, तो उनको उनके लिए भी यहाँ पे ये फंस गए होंगे, क्योंकि ये अब आप जानते हैं कि ये आरली का पुल बैक है और आरली में भी ट्रेंड डाउन है। जस्ट पंद्रह मिनट या पाँच मिनट में ट्रेंड अप गया जो पुल बैक है, और वापस जब इस पॉइंट के नीचे प्राइस गई तो आरली में वापस ये पंद्रह मिनट में भी ट्रेंड डाउन हो जाएगा, आरली में डाउन ऑलरेडी है, और फिर से आप देख सकते हैं एक बड़ा मूव मिला है।
ये बड़े मूव क्यों मिलते हैं? क्योंकि जो ट्रेंड की डायरेक्शन में मूव होते हैं वो बड़े होते हैं, और जो इन बिटवीन होते हैं वो स्मॉल मूव होते हैं, और इसी मूव्स में लोग फंस जाते हैं। तो हम हमें पता चलता है कि अगर ये एक अप ट्रेंड है, अगर ये अप मूव है, इसके बाद अगर आप शॉर्ट करोगे तो वो एक पुल बैक ही होगा। और मेन ट्रेंड अप अगर है तो हमें अप साइड ही देखना है। और मेन ट्रेंड कैसे निकालेंगे हम? हमें हायर टाइम फ्रेम में ट्रेंड देखना है। डेली वीकली का ट्रेंड जो है वही हमें लोअर टाइम फ्रेम में अलाइन करना है, और जब वो अलाइन हो जाए तो हमें एक बड़ा मूव मिलेगा। तो आइए बात करते हैं, अगर आपको इसी स्टॉक में एवरेज करना है तो हमें कब करना चाहिए और किस कंडीशन में करना चाहिए। तो अगर हम वापस डेली चार्ट में जाते हैं तो डेली में हमें दिख रहा है ये एक लोअर लो लोअर जा रहा है, ये लास्ट स्विंग है। अगर प्राइस इस स्विंग के ऊपर निकलती है, एक हम दो चार केस डिस्कस करेंगे यहाँ पे। अगर प्राइस इसके ऊपर निकलती है तो क्या ये अप ट्रेंड हो जाएगा या ये मतलब ट्रेंड डाउन ही रहेगा? तो नॉर्मली जो आज हमने देखा उसके हिसाब से ये डेली में अप ट्रेंड जरूर होगा, लेकिन हमें वीकली इसके ऊपर के चार्ट्स को भी देखना पड़ेगा कि अगर ये अप ट्रेंड होता है तो हमें ये देखना है ये कहीं वीकली का पुल बैक तो नहीं है। लेकिन नो नो मैटर what, अगर ये डेली का पुल बैक है तो ये बड़ा पुल बैक होगा। इसका मतलब है अगर ये डेली में भी अप ट्रेंड है तो हम इसे डायरेक्टली बाई नहीं करेंगे, हम इसे आर्ली में आके रिट्रेसमेंट के बाद जब हमें नया सिग्नल मिलेगा तब हम बाई करेंगे। इससे क्या होता है, इससे ना तो अगर हम ये चेक कर लेते हैं कि ये स्विंग फिर से ब्रेक तो नहीं हुआ, और अगर ये हमने चेक कर लिया तो अप ट्रेंड की निशानी होगी कि वो पुल बैक देगा। कोई भी अगर समझ लो इस पॉइंट से इस पॉइंट तक जा रहा है स्टॉक, तो वो एक लाइन में नहीं जाएगा, वो वेव्स में जाता है, अप अप वेव और डाउन वेव, अप वेव और डाउन वेव। तो हमें हमेशा इस इन्वेस्टमेंट करनी है या करनी है तो फर्स्ट सिग्नल हमें हमेशा होता है कि ट्रेंड चेंज मिलना चाहिए हायर टाइम फ्रेम में, और फिर हमें उसे कैच करना आना चाहिए लोअर टाइम फ्रेम में कैसे कैच करते हैं। तो ये हमारा पहला वीडियो था इस सीरीज का। अगर इसमें अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है तो हम और भी स्टॉक्स कंसिडर करेंगे जिसमें हम ये कैसे एंट्री ली है। अगर हमने किसी स्टॉक में रिसेंटली कोई स्टॉक डाउन से अप गया है तो उसमें हमें कैसे एंट्री करनी है, ये सारी बातें हम डिस्कस करेंगे। अगर ये वीडियो आपको पसंद है तो लाइक करिए, और अगर इसमें कोई डाउट है तो आप उसे कमेंट में डाल सकते हैं। Thank you and have a nice day.